Hello students, welcome back to my channel. तो आज हम जो है 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं Physics के करेंगे। तो जैसे जैसे टाइम मिलेगा वैसे वैसे जो है मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस Physics के और केमिस्ट्री के मैं जो है अपने इस चैनल पे अपलोड करूँगी। तो आपको क्या करना है, सिर्फ ये वीडियो देखनी है और जितना हो सके आप ये वीडियो जब देखेंगे उतना ही आपकी नॉलेज जो है और ज़्यादा क्या होगी, एडवांस होगी। क्योंकि जब हम क्वेश्चंस करते हैं ना तब हमें एक्चुअल में पता लगता है कि हम कितना हमने जो है गेन किया है अभी तक। तो बीएससी के क्वेश्चंस भी होंगे, प्लस वन प्लस टू के भी होंगे, तो सभी टाइप के क्वेश्चंस जो हैं आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो एंड तक ज़रूर देखना इस वीडियो को।
सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको किस तरह की जो है और वीडियोस चाहिए। तो ये भी आपकी बहुत टाइम से डिमांड थी कि Mcq questions लेके आओ मैम, तो मैंने आपके लिए जो है ये आ, आपकी हेल्प के लिए जो है ये वीडियो बनाई है। और आगे ऐसे ही जो है मैं वीडियोस बनाऊंगी जो आपके आगे एमएससी और पीजी एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होते हैं उनमें भी हेल्पफुल होगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला question, the latest discovered state of matter is solid, Bose Einstein condensate, plasma, liquid. तो आपको पता होगा कि जो ऑलरेडी जो है चार स्टेट्स हमारी ऑलरेडी डिस्कवर हो चुकी हैं, solid, liquid, gas and plasma state. तो जो न्यू डिस्कवरी हुई है that is Bose Einstein condensate. तो ये जो है न्यू डिस्कवर्ड स्टेट थी ये that was given by Indian scientist Satyendra Bose Nath Bose. तो उन्होंने जो है ये डिस्कवर किया था। तो इसमें क्या होता है कि जब एटम्स जो होते हैं, ग्रुप ऑफ एटम्स को अगर हम जो है एब्सोल्यूट ज़ीरो पे कूल करते हैं तो वो उनके तो वो एक न्यू बिहेवियर शो करते हैं। तो उसमें क्या होता है कि एटम्स जो होते हैं उनके पास इतना मोशन नहीं रहता है, इतना एनर्जी नहीं रहता है कि वो मूव कर सकें। तो वो क्या करते हैं कि एक क्लस्टर फॉर्म कर लेते हैं और सिंगल पार्टिकल की तरह जो है बिहेव करने लगते हैं। तो ये जो पार्टिकल इस तरह के यानी कि सभी के सभी एटम्स जो हैं वो इनडिस्टिंग्विशेबल हो जाते हैं। तो ये जो बिहेवियर शो करते हैं वो एटम्स होते हैं आपके बोजोन्स। जी, तो सत्येंद्र नाथ ने जो है उन्हों उन एटम्स को, उन पार्टिकल्स को नाम दिया था bosons, and they occupy the same quantum state और कह सकती हो सेम एनर्जी स्टेट जो है वो ऑक्यूपाई करते हैं। तो ये जो है न्यू डिस्कवर्ड स्टेट थी आपकी। So the right answer is option number B. So next is the बहुत बहुत ही ईजिएस्ट क्वेश्चन है, the work unit of work is. तो आपको पता है work is nothing but force into displacement and आप सो एक यूनिट तो बनेगी आपकी न्यूटन मीटर और work is also stored in the form of energy. तो जो नेक्स्ट है आपकी यूनिट क्या बनेगी, that is energy is measured in joule, तो work done is also measured in joule. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a man is standing on a boat in still water, if he walks walk in the boat towards the shore, the boat will move away from the shore, remain stationary, move towards the shore और सिंक। तो क्या कह रखा है कि एक मैन जो है, एक आदमी जो है वो बोट के ऊपर खड़ा है और बोट जो है वो स्टिल वाटर के अंदर है, ठीक है। तो अगर वो जो है शोर की तरफ जो है किनारे की तरफ मूव करने की कोशिश करता है तो उस केस में बोट का क्या होगा? तो बोट जो है of course it will move away from the shore, क्योंकि अगर वो आगे की तरफ मूव करेगा तो आपको पता है कि न्यूटन सेकंड लॉ क्या कहता है कि फॉर न्यूटन थर्ड लॉ क्या कहता है, for every action there is equal and opposite reaction. तो अगर वो जो है आगे की तरफ मूव करेगा तो बोट जो है, अगर उसका एक्शन आगे की तरफ है तो ऑफकोर्स जो है बोट जो है वो क्या करेगा, पीछे की तरफ जो है मूव करेगा। So that means boat will move away from the shore. So next question is light year is the unit of. तो लाइट ईयर किसकी यूनिट है? डिस्टेंस की ऑफ कोर्स, और ऑप्शंस देखने की ज़रूरत नहीं है, ये तो आपको पता होना चाहिए। सो गैस में तो आपको पता ही है कि एटम्स जो हैं बहुत ही दूर दूर होते हैं, तो रैंडम रैंडम मोशन होता है उनका, तो ऑफ कोर्स द और वेपर स्टेट भी ऐसी ही होती है। तो राइट आंसर इज सॉलिड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आसान था ये तो। सो सिक्स क्वेश्चन क्या कह रखा है, relative humidity is the percentage of absolute humidity value to the amount of humidity actually present, increase of humidity slash absolute humidity, amount of humidity present to the absolute humidity, none of this. तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होती है, that is the absolute humidity value to the amount of actual humidity present. तो right option is A option. So next question देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, Van de Graaff generator is used for accelerating charge particles, generating large current, generating electric field, generating high frequency voltage. तो ये एनडीए में आया हुआ है, ये आपका जो है क्लास ट्वेल्थ का जो है क्वेश्चन है वैसे तो। तो Van de Graaff generator is basically used for generating high frequency voltage. तो हाई फ्रिक्वेंसी वोल्टेज यूज़ करने के लिए हम जो है वैन डी ग्राफ जनरेटर का यूज़ करते हैं। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि accelerating charge, accelerate charge particle को असलरेट करने के लिए कौन सा हम यूज़ कर सकते हैं, तो जो है साइक्लोट्रॉन जो है वो हम जो है बेसिकली यूज़ करते हैं टू असलरेट चार्ज पार्टिकल्स। तो ये भी आप पढ़ चुके हो। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, during short circuiting the current flowing in the electrical circuit A reduces substantially, does not change, increase instantaneously, varies continuously. Of course जब शॉर्ट सर्किटिंग होगा तो उस केस में जो है करंट आपका जो है ए ऑप्शन क्या है, रिड्यूस सस्टेनिशली, यानी कि धीरे धीरे आराम से जो है वो क्या होगा, डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, द करंट आई वी यानी voltage plot of a certain electronic device is given above. The device is a semiconductor, a conductor which obeys Ohm's law, एंड नेक्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं क्या है हमारे पास। तो नेक्स्ट ऑप्शन है A C super conductor, D insulator. तो आई वी वर्सेस ग्राफ जो है दैट इज़ स्ट्रेट लाइन, और आपको पता है कि यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि voltage developed across a conductor is proportional to the current, और we can say that current is directly proportional to voltage. तो यानी कि करंट और आपका वोल्टेज का ग्राफ दैट इज़ लीनियर और स्ट्रेट लाइन ग्राफ है। तो ऐसे जो होते हैं वो क्या ओबे करते हैं, आपके ओम्स लॉ को ओबे करते हैं। तो ऑप्शन आपका जो बी था वो करेक्ट था। तो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, an artificial satellite orbiting around the earth does not fall down. This is so because the attraction of the earth A does not exist exist at such distance, B is neutralized by the attraction of the moon, C provide the necessary speed for its steady motion, provides the necessary acceleration for its motion. तो यहाँ पे क्या कह रखा है कि एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट है और वो अर्थ के अबाउट जो है रोटेट कर रही है, लेकिन वो जो है गिरती नहीं है, यानी कि अर्थ के ऊपर फॉल नहीं कर रही है, सिर्फ क्या कर रही है, ऑर्बिट कर रही है, रोटेट कर रही है। तो ऐसा क्यों होता है कि जो अर्थ की अट्रैक्शन है वो किसी डिस्टेंस पे जाके ख़त्म हो जाती है, या फिर उसकी जो अट्रैक्शन है यानी कि अर्थ जो है अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है सैटेलाइट बॉडी को, but still it's not falling down. तो ऐसा रीज़न ऐसा क्यों हो रहा है, तो वो आपको बताना है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है आप खुद बता सकते हैं मुझे कि क्या हो सकता है, ठीक है। सो दैट्स ये वाला क्वेश्चन जो है टेंथ का, इसका आप मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे, मुझे तो पता है बट आपको बताना है, ठीक है, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में तो मैं आपको बताऊंगी। इलेवेंथ देखते हैं, the electric current density is A vector quantity, B scalar quantity, C both and D none. तो इलेक्ट्रिकल करंट डेंसिटी जो है वो आपकी कैसी क्वांटिटी है, तो
इसका आंसर है A, it's a vector quantity, ठीक है। करंट डेंसिटी जो है that is represented by J, J के ऊपर आप जो है एरो लगाते हैं क्योंकि ये क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं, the surface of a lake is frozen in severe winter but the water at its bottom is still liquid, what is the reason. तो यहाँ पे क्या कह रखा है कि आपने देखा होगा जो लेक है उसका जो ऊपर वाला हिस्सा है ना वो तो क्या हो जाता है, फ्री फ्रीज हो जाता है विंटर्स के अंदर, लेकिन उसका जो बॉटम वाला हिस्सा होता है ना वो फिर भी क्या रहता है, लिक्विड ही रहता है। तो ऐसा क्यों होता है? A ice is a bad conductor of heat, ice जो है बैड कंडक्टर है हीट की। B since the surface of lake is at the at the same temperature as the air so no heat loss. क्या कह रखा है, जो सरफेस है लेक का और uh, जो है उस जो टेम्परेचर है एयर का, दोनों का जो है टेम्परेचर क्या रहता है, सेम रहता है, तो हीट लॉस नहीं होता है। सी क्या कह रखा है, the density of water is maximum at four degree Celsius and D is none of the statements given are correct. A B C तीनों ही करेक्ट नहीं है। तो ऑफकोर्स जो डेंसिटी है वाटर की that is maximum at four degree Celsius, this is the main reason why कि जो वाटर है बॉटम का वो क्या रहता है, लिक्विड ही रहता है। तो ऑप्शन नंबर जो है आपका क्या रहेगा, सी रहेगा ट्वेल्थ का। टेंथ का बता दूं क्या, या खुद कर सकते हैं। टेंथ का ऑप्शन है that is D, the necessary acceleration for its motion. तो अर्थ की अट्रैक्शन जो है that will provide the necessary acceleration, तभी जो है आपका जो सैटेलाइट है that keeps on revolving around the earth, तो जो है वो आराम से ही जो है रिवॉल्व कर सकता है अर्थ के अबाउट। तो ये जो है आपका आंसर था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है lumen is the unit of, so that is the unit of luminous flux. तो ल्यूमिनस फ्लक्स की जो है ल्यूमिन क्या होती है, यूनिट होती है। तो आप ये कह, तो ये इसका आंसर है। सो नेक्स्ट है, uh, candela, candela that is the unit of luminous intensity. So D, option number D. ये थे ल्यूमिन, ल्यूमिन जो है ल्यूमिनस फ्लक्स की आपकी होती है unit, and candela is the luminous intensity. ठीक है, तो फिफ्टींथ क्वेश्चन देख लेते हैं। सो फिफ्टीन क्वेश्चन क्या कह रखा है, in the graph of displacement versus time which is correct. So displacement versus time का ग्राफ दे रखा है आपको। सो देख रही हो displacement that is constant with respect to time, तो टाइम के साथ जो है डिस्प्लेसमेंट क्या है, कांस्टेंट है। ऑप्शन क्या है, बॉडी रेस्ट पे है, बॉडी, बॉडी के पास कुछ इनिशियल स्पीड है, या बॉडी जो है मूव कर रही है कांस्टेंट स्पीड से, या बॉडी जो है कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है। सो इस, इससे डिस्प्लेसमेंट की बात हो रही है तो ऑफकोर्स आपका ऑप्शन क्या होगा इसका। सो इन दिस केस जो है, अ, डिस्प्लेसमेंट जो है वो कांस्टेंट है। So in this case the body is always at rest, rest पे ही रहेगी आपकी बॉडी। तो option number A is the correct answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the temperature of water at the bottom of lake whose upper surface has frozen to ice would be. So temperature कितना होगा बॉटम ऑफ लेक पे जिसका अपर सरफेस फ्रीज हो गया है। So that temperature is given by option number C four degree Celsius. तो ये मैंने पहले भी करा दिया है। सेवनटीन क्वेश्चन है, लेंस फार्मूला आपको दे रखा है तो आपको पता होना चाहिए वन बाय में वी माइनस वन बाय में U is equal to one by में एफ जो है आपका लेंस फार्मूला है। ऑप्शन नंबर ए इसका है सेवनटीन का। एटीन्थ देख लेते हैं। एटीन्थ क्या कह रखा है, the increasing amount of carbon dioxide in air is slowly rising the temperature of the atmosphere because it absorb. तो यहाँ पे क्या कह रखा है कि जो अमाउंट है कार्बन डाइऑक्साइड का वो एयर के अंदर धीरे धीरे इंक्रीज़ हो रहा है, जैसे जैसे जो है टेम्परेचर जो है इंक्रीज़ हो रहा है एटमॉस्फेयर का। Because it absorbs A water vapour on the air and retains its heat, B ultraviolet UV part of the solar radiation, C all solar radiation and D is IR part of the solar radiation. तो इसका आंसर क्या है आपके पास, so option number D, that means it will absorb only the IR part of the solar radiation. तभी जो है उसका जो है, अ, टेम्परेचर बढ़ाने से उसका कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट जो है वो इंक्रीज हो रहा है। सो नाइनटीन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, एक बैलून है उसको हमने जो है गैस से फिल किया हुआ है और वो तब तक ऊपर जाएगा जब तक gas whose density is lower than air
gas whose density is higher than air, C cold air and D water vapour. तो यानी कि किस गैस से उसे फिल किया गया होगा, तो आपको बताना है कि किस गैस से जो है उस बैलून को फिल किया गया होगा। तो राइट ऑप्शन इज़ नाइनटीन का right option is A, it is filled with a gas whose density is lower than air. जब एयर की डेंसिटी से कम होगी उसकी डेंसिटी तभी वो जो है ऊपर जा पाएगा। तो बहुत ही सिंपल लॉजिक था। नेक्स्ट है, एक ब्लैक बोर्ड है, वो ब्लैक नज़र आता है, क्यों? It reflect every colour, it does not reflect any colour, absorb black colour और रिफ्लेक्ट ब्लैक कलर। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? आप, आप सोचोगे तो क्या होना चाहिए बताओ। तो ये तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो ना, ये तो ईजी है। तो आज इतना ही, अगली बार हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चंस करेंगे, फिफ्टी क्वेश्चंस हम पूरे कंप्लीट करेंगे, तो पार्ट वाइज करेंगे। सो अभी के लिए इतना ही, thank you so much for watching. तो अभी इसके जो है पार्ट में रिलीज़ करूँगी वन टू थ्री फोर, तो उसमें कंप्लीट कर लेंगे हम फिफ्टी क्वेश्चंस। Thank you.